हेलो दोस्तो स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर तो आज मैं बात करने वाला हूँ नवोदे विद्याले समीती की तरफ से क्लास छत्वी के छात्रों के लिए रजिस्ट्रेशन ऑनलाइन सुरू कर दिया गया है तो मैं आपको कम्प्लेट प्रोसेस बताने वाल करते हैं सरकार रिजल्ट की ओफिसल वेबसाइड पर जो कि कुछ इस प्रकार का दिखाई देता है इस वेबसाइड पर आ जाने के बाद आप हमें स्क्रोल डाउन करके एड्मिशन वाले सेक्शन में आना है जहां पर हमें एन्विएस क्लास 6 एड्मिशन ऑनलाइन फॉर्म अप्लिकेशन को अप्लाई करने का लास्ट डेट 31 जनवरी 2023 है और एक्जाम डेट दोस्तों देख सकते हैं 29 अप्रेल को एक्जाम होने वाला है और इसका रिजल्ट जो है 2023 जून में घोसित कर दिया जाएगा और यहां पर दोस्तों देख सकते हैं जनरल OBC EWS कंडिट के ल लेना है और यहां पर दोस्तों देख सकते हैं NVS Classics Admission 2023 में छटवी कच्छा के चातरों के लिए टोटल इसकूल 649 इसकूलों ने पार्टिसिपिट किया है और नवोदै इसकूल के लिए जो कच्छा एक्जाम रखा है और चातरा कच्छा पांच भी पास होना चाहिए तो ओनलाइन रजिस्ट्रेशन करने के लिए स्क्रोल डाउन करना है देख सकते हैं हमें आपर रजिस्ट्रेशन और लॉग इन का लिंक देखने को मिल जाता है तो अब हमें यहां पर रजिस्ट्रेशन वाले लिंक पे इसली क्लिक कर देना है जैसे ही आप क्लिक कर लेते हैं त पर दोस्तों देख सकते हैं candidate corner और admin corner तो candidate corner में हमें click for the class 6 registration और how to print registration form find your registration number और prospectus का link देखने को मिल जाता है तो अब हमें इजी तरीके से यहाँ पर registration वाले याने की first link पे हमें click कर देना है click करते ही next page पर redirect हो जाते हैं वहाँ पर आने के बाद हमें यहाँ पर important information देखने को मिल यह format for study certificate to the uploaded तो यहाँ पे हमें एक format मिल जाता है और यह हमारे सामने form खुल कर आ गया है यहाँ पे हमें पुछी गई जानकारी को सही सही भर लेना है तो भरने के बाद आप easily submit करके registration कर सकते हैं तो सबसे पहले मैं आपको format दिखाने वाला हूँ तो format पे पाने के लिए आप आपको import right side में important information पे जाना है और इसमें first वाले link पे click कर देना है click करने के बाद आपके सामने जवाहर नवदया विद्धाले selection test 2023 का एक certificate form खुल के आ जाता है यहाँ पे पुछी गई जानकारी को हमें one by one भलेना है यदि आपको जानकारी fill up करना है तो आपको form को अच्छी पढ़ लेना होगा इसके बाद देख सकते हैं name of student who is studying in class 5 तो यहाँ पे कच्छा पांच वाले छात्रों का नाम डालेना है आप इस form को print भी करके fill up कर सकते हैं और यहाँ पे जो भी पूछी गई जानकारी है हमें one by one भरते जाने से देख सकते हैं candidate का नाम father का नाम mother का नाम इसके बाद guardian का नाम इसके बाद हमें नीचे date of birth fill up करने की सुविदा मिल जाती है ठीक है दोस्तों इसके बाद आधार card का detail fill up कर देना है आधार number इंटर करने के बाद address, mobile number, email, annual income, nationality, religion यह समय समय भर लेना होता है इसके बाद दोस्तों देख सकते है medium of examination आप किस exam को exam को किस मीडिय में देना चाहते है हिंदी या इंग्लिस में तो यहाँ पे आपको भर लेना होगा और यहाँ पर देख सकते हैं पॉटिकुलर में आपको class 3, 4, 5 का जो details भरना है आपको आपके school का नाम passing year, joining year आपका school कौन से छितर में पढ़ता है तो सभी जानकारी को हमें यहाँ one by one भरते जाना है तो जैसे ही जानकारी भर लेते हैं दोस्तों यहाँ पर हमें right side में affects, passport size, photo, candidate का चिपकाने का एक option मिल जाता है तो आप इसी तरीके से form भर सकते हैं भर लेने के बाद आपको school से headmaster का sign और stamp लगवा लेना है इसके बाद दोस्तों इस form को भरने के लिए हमे वापस website पर आ जाना है आने के बाद दोस्तों यहाँ पर हमें जैसा कि यहाँ पर देख सकते हैं जो mandatory information है हमें इसे भर लेना है तो हमें यहाँ पर देख सकते हैं अगर already अगर अच्छा पांच में बच्चा पड़ चुका है तो यस कर लेना है candidate को appeared कर अगर कराया है JNAVST exam म वाले link पर क्लिक करके हमें जो भी information दिखाए गई है प्रोस्पेक्टर जो भी जरूरी सूचना है है तो हमें इसे पढ़ लेना है कि यह exam कहां कहां पर function किया जाने वाले नोदे विद्धाले समीदी का जो भी जानकारी यहाँ पर दिखाया जारा है इसे अच्छी तरह पर किलिक करते तो हमारे सामने pop-up message आता है जहां पर हमसे आपको मैंने PDF form दिखाया था उस form को upload करने के लिए पूछता है तो यहां पर देख सकते हैं ब्राउस का option आ चुका है तो यह जो form देखने हैं दोस्तों इसे हमें वहाँ पर upload कर देना है अगर आपके पास आधार का है तो आप यहां पर आधार काड वाले section में जाकर के नो को बदल कर यस कर सकते हैं यस कर लेने के बाद दोस्तों देख सकते हैं यस कर लेने के बाद आप यहां पर आधार का नंबर एंटर कर सकते हैं एंटर कर लेने के बाद आपको इजी तरीके से सब्मिट कर देना है सब सब्सक्राइब करें बहुत बहुत धन्यवाद